मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय, आप बिहार के तमाम छात्रगण जो कि बारहवीं कक्षा में इंटरमीडिएट में अध्ययनरत हैं, उनके लिए BIOLOGY के तेरहवें चैप्टर जिसका नाम है जीव और समष्टियाँ, इन इनसे संबंधित आपको आधारभूत जानकारी प्रस्तुत कर रहा हूँ, लेक्चर श्रृंखला प्रस्तुत कर रहा हूँ। चूँकि ये चैप्टर बड़ा है इसलिए मैं इसको दो भाग में प्रस्तुत करूँगा। आप पहले भाग को पूरा सुनेंगे तभी दूसरे भाग में का को आप सुनना शुरू करेंगे। तो इसमें शुरुआत में करता हूँ कि इकोलॉजी किसको कहते हैं। इकोलॉजी की हिंदी शब्दावली है पारिस्थितिकी। तो जीव और पर्यावरण के बीच के संबंध जिस विभाग में हम अध्ययन करते हैं उसको इकोलॉजी कहते हैं। ये जीव और पर्यावरण ये दोनों मिलकर के एक बैलेंस बनाते हैं, इसको हम लोग इकोलॉजी कहते हैं। तो जीव विज्ञान में इकोलॉजी जब अध्ययन करते हैं तो वहाँ पर चार भाग में बांट करके इसका अध्ययन करते हैं। पहला जीव, दूसरा, दूसरा समष्टि। समष्टि कहते हैं कि जिसमें जीव लिविंग और नॉन लिविंग बहुत सारी चीज उसमें आते हैं, जैसे मनुष्य हुआ, जानवर हुआ, कवक हुए, विषाणु हुए, पेड़ पौधा हुए, कई सारे अवयव उसमें आते हैं। समुदाय और चौथा जीवोम। चार कौन कौन चीज याद रखिएगा, जीव, समष्टि, समुदाय और जीवोम, ये चार, इनका हम लोग अध्ययन करते हैं। अब भारत में इकोलॉजी के पिता किनको कहा जाता है? ये प्रश्न आपके वस्तुनिष्ठ के लिए लाजवाब प्रश्न है, वस्तुनिष्ठ के लिए आपका गोल्डन प्रश्न है, इसको याद रखिएगा। तो भारत में पारिस्थितिकी के पिता ये रामदेव मिश्रा को कहा जाता है। किनको याद रखना, SUNILJEE KHANTI BIHARI पूछ रहा है कौन रामदेव मिश्रा? तो भारत में पारिस्थितिकी के पिता रामदेव मिश्रा हैं। अब जीव और इसके पर्यावरण के तहत हम लोग अध्ययन गहराई में करते हैं। देखिए, प्रत्येक जीव जो पर्यावरण में रहता है वो इन सब चीजों पर उसका जीवन निर्भर करता है। तापमान हुआ, जल हुआ, प्रकाश हुआ, मिट्टी हुई, इन सब चीजों पर निर्भर करता है। सिर्फ उतनी ही नहीं, पैथोजन जैसे किन रोगों से प्रभावित होता है, रोगजनक परजीवी हुआ, परभक्षी हुआ, अन्य जीव से भी प्रभावित होते हैं। इनके साथ इनका स्पर्धा चलता है, इनके साथ इनका कंपिटेंसी चलती है। आपने शब्द सुना होगा, आपने एक छोटा सा, आपने एक छोटा सा सेंटेंस सुना होगा, पार्ट ऑफ सेंटेंस की स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, अपनी अस्तित्व की रक्षा ना करोगे तो तुमको दूसरा नष्ट कर देगा। वही चीज कि इसके स्पर्धा इनके बीच होता है और पारस्परिक क्रिया करते हैं, यही सब शामिल है इस पारिस्थितिकी में। इन्हीं सब का और गहराई पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो कुछ जीव ऐसे हैं जो टेम्परेचर के बारे में अध्ययन करते हैं कि ताप पर क्या असर पड़ता है। तो कुछ जीव ऐसे हैं जो अच्छे ताप रेंज पर जीवित रह सकते हैं, ये इनका रेंज बड़ा है, तो ज्यादा घट बढ़ भी जाता है तो वो मरते नहीं हैं, वो इंस्टिंक्ट नहीं होते हैं, वो विलुप्त नहीं होते हैं। इनको हम लोग यूरिथर्मल प्राणी कहते हैं। यूरिथर्मल प्राणी जिसको हम लोग पृथु ताप जापी इसको कहते हैं। जो जीव तापमान के कम रेंज पे ही जी सकता है, ज्यादा बढ़ाइएगा कम कीजिएगा तो वो आपको जीवित नहीं रह पाएँगे, उनके लिए जीवन जीना कठिन हो जाता है, वो विलुप्ति के कगार पर पहुँच जाएँगे, उनको स्टेनोथर्मल कहते हैं। स्टेनोथर्मल जिनका रेंज कम हो ताप का रहने का, और यूरिथर्मल जिनका बहुत बड़ा रेंज हो। जल के बारे में अब हम लोग अध्ययन करते हैं। जल भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है इकोलॉजी में कि जल के जल का टेम्परेचर क्या है, जल का ताप क्या है, उसके बाद जल का पीएच वैल्यू क्या है। प्राणी अलग अलग पीएच वैल्यू में एग्जिस्ट करने वाले होते हैं। समुद्री जलीय जीव को यदि आप नदी में रख दीजिएगा तो वो ज्यादा दिन तक सर्वाइव, बहुत सारे ऐसे जीव हैं कि नदी में आने के बाद मर जाते हैं। नदी के जीव को समुद्र में डाल दीजिएगा तो वो मर जाएँगे क्योंकि उन, उन पर लवणता प्रभावित होता है। लेकिन ऐसे भी जीव हैं जो नदी में भी सर्वाइव कर जाते हैं, समुद्र में भी सर्वाइव कर जाते हैं। इसलिए जल का पीएच वैल्यू, इसके बाद जल में लवणता, जल की ताप, इन, इन सब पर भी आपका निर्भर करता है। तो कुछ ऐसे जीव हैं, जलीय जीव, जो व्यापक लवणीय रेंज पर, व्यापक जिनका कि इन जिनका रेंज बड़ा होता है, उनको हम लोग यूरी हेलाइन कहते हैं। और कुछ ऐसे समुद्री जीव होते हैं जो कम इनका लवणीय रेंज होता है तो उनको हम लोग स्टेनोहेलाइन कहते हैं, उन जीव को स्टेनोहेलाइन कहते हैं। तो ये सब जल भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। व्हेल को यदि आप नदी में रख दीजिएगा वो ज्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा क्योंकि उसको समुद्र में रहने की आदत है। समुद्री प्राणी को यदि आप इसमें नदी के प्राणी को समुद्र में डालिएगा, कुछ ऐसी मछलियाँ हैं जो नदी में ही रहना चाहती हैं, झील में ही रहना चाहती है, पोखर में ही रहना चाहती है, उनको समुद्र में डाल दीजिएगा तो वो मर जाएँगे। अब प्रकाश की भी अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका है। कुछ पौधे ऐसे हैं जिनको अच्छा धूप चाहिए प्रकाश संश्लेषण के लिए, जैसा हम जानते हैं जब प्रकाश संश्लेषण से पौधा अपना भोजन बनाता है तो उनको अच्छा धूप चाहिए। लेकिन शाक और सब्जी और झाड़ी लीजिएगा तो इनको हल्के प्रकाश में ही अपने अच्छा भोजन बना लेते हैं। तो ये प्रकाश की भी अन्य पौधे पर भी इसकी अलग अलग ज़रूरत होती है। उसी तरह प्राणी की भी ज़रूरत अलग अलग होती है। मिट्टी के बारे में जाने, मिट्टी की प्रकृति, गुण, जलवायु, उसका किन किन कंपोनेंट से बना है, कण का साइज़ क्या है, इसकी जल धारण करने की क्षमता क्या है, इन सब पर भी जीव के अस्तित्व निर्भर करती है। इन सब पर भी जीव की अर्थात की कई चीज़ की जीव एग्जिस्ट करेगा, अस्तित्व में रहेगा, वो पर्यावरण पर इन सब तत्व पर निर्भर करते हैं। अब जीव को एस एडजस्ट करने में भी समय लगता है। तो कुछ कारक होते हैं एडजस्टमेंट में उसकी भूमिका निभाती है। तो कौन कौन से कारक हैं? तो कुछ ऐसे काम करते हैं, जैसे एक हुआ नियमन करना। नियमन करना कि जैसे स्तनधारी प्राणी है प्राय, स्तनधारी उसको कहते हैं जो अपने ही जैसे बच्चे को जन्म दे, अंडा नहीं। तो स्तनधारी सबसे छोटा स्तनधारी चमगादड़ को हम लोग मानते हैं। तो स्तनधारी प्राणी अपने ताप को स्थिर रखने के लिए क्या करता है कि जैसे मनुष्य को ही लीजिए, अत्यधिक गर्मी है, पसीना आवेगा, पसीना आने वो टेम्परेचर को मेंटेन करना चाहता है। जैसे एक मनुष्य की आदर्श ताप की स्थिति है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, इसके आसपास मनुष्य कंफर्ट की स्थिति में रहता है, मनुष्य के अपने अंदर का ताप रहता है, बॉडी का। तो यदि ज्यादा उससे ताप अधिक हो जाता है तो शरीर पसीना छोड़ने लगता है। पसीना इसलिए छोड़ता है कि उससे इवेपोरेशन होता है और शरीर को कुछ इसमें ताप में रिलैक्सेशन मिलता है। और यदि वो आप पंखे के नीचे चले आएगा तो इवेपोरेशन तेज हो जाता है और तब तब ठंडा का एहसास होता है। लेकिन जब वही मनुष्य जिसका सैंतीस डिग्री सामान्य ताप है, लेकिन अत्यंत ठंडा में चला आवेगा, अत्यंत ठंडे प्रदेश में चला आवेगा, यदि टेम्परेचर 20 डिग्री हो जाए, 15 डिग्री हो जाए, 12 डिग्री हो जाए, तो उस स्थिति में वो कांपने लगता है। और वो कांपना भी एक तरह से शरीर के टेम्परेचर को बैलेंस करने की एक प्रक्रिया ही होती है। चूँकि कांपने की प्रक्रिया में शरीर में वाइब्रेशन होता है, वो एक कसरत की स्थिति में चला आता है और शरीर में कुछ हीट आती है। तो ये इसको कहते हैं नियमन को, उस नियम के अनुकूल बनाने का प्रयास करता है। दूसरा है संरूपण करना, अपने रूप को ही बदल लेता है। जैसे छोटे प्राणी का पृष्ठीय क्षेत्रफल देखिएगा कि छोटा होता है, तो छोटा होता है इसके कारण उसके आयतन बड़ा हो, लेकिन यदि पृष्ठीय क्षेत्रफल छोटा होता है तो उस स्थिति में बाहर जब ठंड होगी तो उसकी शरीर में बड़ी तेजी से उष्मा कम होने लगती है। तो कम होने लगती है, ऐसी स्थिति में उसको मेटाबॉलिज्म करने के लिए उसमें काफी खर्च करना पड़ता है। तो इसी कारण देखिएगा कि छोटा प्राणी ध्रुवीय क्षेत्र में नहीं रहेगा और बहुत बिरले आप देखिएगा कि ध्रुवीय क्षेत्र में, चाहे उत्तरी ध्रुव हो दक्षिणी ध्रुव हो, वहां पर छोटे प्राणी नहीं पाए जाते हैं। अब एक और देखते हैं कि कौन सा कारक करके एडजस्टमेंट करने की कोशिश करता है, तो प्रवास। आपने देखा होगा पक्षी रूस से बिहार में चले आते हैं। बेगूसराय के निकट कांवर झील का नाम सुने होइएगा, दरभंगा में चले जाइए तो वहां पर कुशेश्वर स्थान सुनेगा। रूस से जब असाधारण ठंड पड़ती है तो वहां से पक्षी अक्टूबर नवंबर के माह में चले आते हैं और फिर जब यहां गर्मी आने लगते हैं तो उस स्थिति में पक्षी फिर वापस लौट जाते हैं। इतनी दूरी पक्षी को रास्ता याद रहता है क्योंकि अपने जीवन को बचाने के लिए वो इस तरह का काम करते हैं। इनको प्रवासी पक्षी भी कहते हैं। तो ये प्रवास अपना बदल लेते हैं। यदि ताप का टेम्परेचर का इधर उधर होता है तो बहुत ज्यादा अंतर रहता है। जब उनको बचना मुश्किल हो जाता है और उनका शरीर छोटा है तो वो अपना जगह ही बदल लेते हैं। एक और प्रक्रिया होती है, इनको कहते हैं निलंबित करना। निलंबित करना कि जैसे कुछ जीवाणु है, कवक है, कुछ प्लांट्स हैं, तो ये अपने आप को जीवित रखने के लिए ऐसा भी करते हैं कि जैसे उनका सेल मोटा हो जाता है, जैसे कुछ मान लीजिए बीज ही ले लीजिए, उनका बाहरी आवरण मोटा हो जाता है, तो प्रतिकूल परिस्थिति हो तो वो वैसे ही आपको पड़ा रहेगा। लेकिन जैसे ही उसको, जैसे ही उसको जल मिलेगा, जैसे ही उसको नमी मिलेगी, मिट्टी मिलेगी, वह अंकुरित होने लगता है। इसलिए आप बीज को देखिएगा, मिट्टी में आप जब उसको नीचे तक दबा दीजिएगा, फिर उसमें पानी डालिएगा, समय पर पानी डालिएगा, वो अंकुरित होने लगता है। लेकिन बीज को ऊपर में रखिएगा, बाहर में रखिएगा, वो अंकुरित नहीं होता है। कुछ ऐसे भी होते हैं अपने सक्रियता को कम कर लेते हैं, जैसे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को कम कर लेते हैं, कुछ डोरमेंसी स्टेज में चले जाते हैं। मेढक को ही लीजिए कि जब असाधारण गर्मी की स्थिति में आते हैं तो वो मिट्टी के नीचे दब जाता है, पड़ा रहता है, पड़ा रहता है, सोया रहता है। कुछ ठंडा में, जैसे ध्रुवीय भालू लीजिएगा तो वो ठंडा में हाइबरनेशन में चला जाता है, जिसको शीत निष्क्रियता कहते हैं। कुछ जैसे घोंघा लीजिए तो ये ग्रीष्म निष्क्रियता में चला आता है, इसको ऑस्टिवेशन भी कहते हैं। तो हर प्राणी इन्वायरमेंट के साथ एडजस्ट करने की कुछ कला उसको सृष्टि ईश्वर नहीं, अल्लाह नहीं उनको दे देते हैं, जिसके कारण जिसके कारण वो सरवाइव कर पाते हैं। अब अनुकूलन के बारे में जानें। अनुकूलन कहते हैं कि ये एक ऐसा गुण है, एक ऐसा व्यवहार पैदा करना जिससे वो उस परिस्थिति में जीवित रहने योग्य हो जाते हैं और अपने अनुवांशिक वृद्धि के भी योग्य हो जाते हैं। जय अब मान लीजिए कि कुछ उदाहरण मैं आपको देता हूं। जैसे आप उत्तरी अमेरिका के मरुस्थलीय भाग में चले जाइए तो वहाँ पर जो कंगारू और चूहा होता है, वो अपने जल के कमी को पूरा करने के लिए अपने अंदर का जो वसा होता है, उसका ऑक्सीकरण करना शुरू कर देता है। एक दूसरा उदाहरण मैं देना चाहता हूँ, ऊँट को लीजिए। ऊँट के पीठ पर कुबर क्यों होता है? ऊँट पंद्रह दिन में एक बार पानी पीता है, सात दिन में एक बार भी पानी पी लेगा तो काम चला लेगा। जब उसको प्यास की ऐसी ज़रूरत होती है, जल की ज़रूरत होती है तो उस कुबर में वो कार्बोहाइड्रेट इस, उस कुबर में वसा स्टोर करके रखता है, उसी के ऑक्सीडेशन करके वो अपनी जल का पूरा कर लेता है। ये ऊँट इसलिए उसको रेगिस्तान का जहाज़ भी कहते हैं। मरुस्थलीय पौधा में आप देखेंगे कि कांटेदार होती है, क्योंकि उसमें यदि पत्ती होगी तो उसको ज़्यादा जल चाहिए, कांटा रहने के कारण कम जल होता है। इसके बाद उसकी रंध्र पृथ्वी के नीचे बहुत ज़्यादा रहती है, ताकि उसको कम जल की ज़रूरत पड़ती है। और फिर देखेंगे कि मरुस्थलीय पौधा में इसमें उसका तना तना इस तरह का रहेगा कि वो भी आपको जल को संरक्षित लंबे समय तक रखता है। ये ईश्वर की ही सृष्टि है जो मरुस्थल का पौधा में जल को संरक्षण रखने की शक्ति हो जाती है। नागफनी कैक्टस ले लीजिए, उसमें पत्ती होती ही नहीं है, कांटा का रूप होता है और वो प्रकाश संश्लेषण भी अपने तना द्वारा ही कर लेते हैं। ठंडा जलवायु में चले जाइएगा तो जीव का पैर और कान ये दोनों छोटा होता है। इससे क्या होता है, कान और पैर छोटा रहने से ठंड कम लगती है। इसी को हम लोग एलन का नियम भी कहते हैं। आप देखे होइएगा शील, आप देखे होइएगा कि ठंडा में ऐसे प्राणी जो मोटा बहुत ज़्यादा होगा लेकिन पैर छोटा होगा, कान बहुत छोटा होगा, उससे उसको ठंड कम लगती है। तो ध्रुवीय समुद्र में चले जाइए तो सील आप देखेंगे। तो इस तरह के आप देखिएगा कि उसका पाँव बहुत छोटा होगा और मोटा होगा। इसी तरह से शरीर के मोटी परत होने के कारण उसके अंदर जो ताप संरक्षित हो जाते हैं वो ताप बाहर विसर्जित नहीं होते हैं, इसलिए उनके शरीर में गर्मी बना रहता है। पैंतीस सौ डिग्री के या पैंतीस सौ डिग्री नहीं, यदि पैंतीस सौ मीटर से आप ऊपर चले जाते हैं पहाड़ पर, तो उस स्थिति में आपको सांस लेने में, यदि मैदानी भाग का भूभाग का व्यक्ति ऊपर जाएगा उसको सांस लेने में कठिनाई होती है, लेकिन लंबे समय तक, लेकिन वहीं पर पहाड़ी व्यक्ति वहाँ रहते हैं क्योंकि वो वहाँ पर अनुकूलन हो जाते हैं, एडजस्ट कर जाते हैं। उनके शरीर में चूँकि यदि मैदानी भाग का व्यक्ति जाएगा तो उसके शरीर में ऑक्सीजन का लेवल घटने लगता है, उसको सांस लेने में कठिनाई होती है, उसको सांस फूलने लगता है। लेकिन वही पहाड़ी व्यक्ति जब वहाँ रहता है तो उसके अंदर ऑक्सीजन कम नहीं होती, बल्कि आरबीसी की मात्रा ही बढ़ जाती है, और आरबीसी की मात्रा बढ़ने के कारण उसमें ऑक्सीजन की कमी नहीं होती है, वो उसके अनुकूल हो जाता है, एडजस्ट कर जाता है। लेकिन यदि मैदानी भाग का भी व्यक्ति वहाँ लंबे समय तक रहेगा तो उसमें भी आरबीसी धीरे धीरे ज्यादा बढ़ने लगेगी और ऑक्सीजन की कमी कम होगी, नहीं के बराबर होगी। तो ये देखिए अनुकूलन कहते एडजस्टमेंट। आप जिस इन्वायरमेंट में जाइएगा, वहाँ वैसे ही आप एडजस्ट हो जाइएगा। अब समष्टियाँ के बारे में जाने। समष्टियाँ कहते हैं जो जीव और उसके साथ जितने भी अजैव पदार्थ भी रहते हैं, उन सबको मिला करके बनना। तो समान संसाधन जितने भी रिसोर्सेज हैं, उनका साझा उपयोग करते हुए, उनको मिला करके उपयोग करते हुए, और तब स्पर्धा भी करना और साथ में अपने जनरेशन को भी बढ़ाना, ये ये दो, ये ये प्रक्रिया समष्टियाँ में चलती है। जैसे देखिए कि किसी भी क्षेत्र में आप चले जाइए तो जलीय प्राणी होते हैं, वन प्राणी होते हैं, चूहा होता है जैसे, और आप और भी ले लीजिए, जीव जंतु हुए, कीड़े मकोड़े हुए, सर्प हुए, रेप्टाइल्स होते हैं, बहुत सारे चीज़ ये सब मिल करके वहाँ रहते हैं। तो इस समष्टि के अध्ययन में दो दो पद पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। एक है जन्म दर और दूसरा मृत्यु दर। मृत्यु दर तो जन्म दर और मृत्यु दर ये दोनों तय करता है कि उनकी स्थिति क्या होगी। दूसरा, स्पर्धा वो कैसे करते हैं अन्न से। स्पर्धा में यदि पीछे छूटेंगे तो उनका अस्तित्व संकट हो जाएगा। दूसरा आता है लिंग अनुपात, अर्थात नर और मादा, नर के के नर का संख्या मादा के अनुपात में कितना है, उसको लिंग अनुपात कहते हैं। अब समष्टि वृद्धि में कौन कौन से अवयव महत्वपूर्ण है? तो समष्टि वृद्धि में भोजन की उपलब्धता, इसके बाद मौसम की परिस्थिति, इसके बाद परभक्षण, ये इन सब चीज़ पर निर्भर करता है। साथ में निर्भर करता है कि जन्म दर उसकी क्या है, मृत्यु दर क्या है, अप्रवासन क्या है, उत्प्रवासन, जैसे कि दूसरे जगह चले जाना या दूसरे जगह से चले आना। तो समष्टि में कई सारी पारस्परिक क्रिया भी होती हैं, लेकिन समष्टि में पारस्परिक क्रिया भी ज़रूरत है। ऐसा नहीं कि पृथ्वी पर, सृष्टि पर यदि कोई एक ही अवयव रहेगा तो वो वो भी सरवाइव नहीं कर पाएगा, वो भी जीवित नहीं रह पाएगा। मान लीजिए मैं आपको उदाहरण देता हूँ कि यदि पृथ्वी पर सिर्फ़ पेड़ ही पेड़ हो तो वो भी नहीं रह पाएगा, क्योंकि पेड़ को भी चाहिए, भूमि के अंदर से उनको चाहिए पोषक तत्व, और यदि वो पोषक तत्व नहीं मिलेगा तो पेड़ समाप्त हो जाएगा। तो भोजन के रूप में वो यदि उनको सूरज की रोशनी नहीं मिलेगी तो वो प्रकाश संश्लेषण नहीं कर पाएँगे। मृदा का कार्बनिक पदार्थ नहीं मिलेगा तो उनमें पोषक तत्व की कमी हो जाएगी। और मृदा को मेंटेन करने के लिए पोषक तत्व में सूक्ष्म जीव की ज़रूरत पड़ती है। तो हर सृष्टि के जितने भी अवयव हैं, एक दूसरे के लिए सहकर्मी या उपयोगी भले स्पर्धा वो करते रहते हैं। इसलिए सृष्टि पर ऐसा नहीं है जो कोई एक ही जीवित रहेगा, क्योंकि प्रत्येक एक बात आप और ध्यान रखिए कि हर यदि सृष्टि में कोई भी चीज़ है उसको खा, खाने के लिए तो दूसरा पर निर्भर रहना पड़ता है। मनुष्य तो मनुष्य को ही नहीं खा सकता है।
आप कोई जानवर अपने ही समकक्ष जानवर को तो नहीं खा सकता, उसको तो खाने के लिए, मनुष्य को खाने के लिए अन्न चाहिए, पेड़ को पेड़ को चाहिए सूरज का प्रकाश संश्लेषण। तो इस तरह से हर चीज़ की प्रकाश संश्लेषण में सूरज का प्रकाश चाहिए, जल चाहिए, बहुत सारी चीज़ की ज़रूरत उसमें। तो प्रकाश संश्लेषण में अन्य अवयव की भी ज़रूरत पड़ती है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि हम लोग जो जनरली इसमें इकोलॉजी में अध्ययन करते हैं कि एक दूसरे के पारस्परिक क्रिया में यदि दोनों जातियों को लाभ होता है तो उसको सह उपकारिता कहते हैं। सहो, सह मीन्स साथ और उपकारिता मीन्स एक दूसरे का लाभ होना। और यदि स्पर्धा यदि स्पर्धा में दोनों को हानियाँ होती है तो उस स्थिति में मान लीजिए यदि तो उसको हम लोग यदि फिर से इसको मैं एक बार दोहराना चाहूँगा कि <clears throat> सह उपकारिता में दोनों जाति को लाभ होता है और स्पर्धा में दोनों जाति को हानि होती है। दोनों जाति एक दूसरे का कंपटीशन करेगा और छीनेगा, एक दूसरे को नष्ट करेगा। ये स्पर्धा में दोनों को हानि, सह उपकारिता दोनों जाति को लाभ, परजीविता और परभक्षण में में कोई एक जाति का लाभ होता है और दूसरे के लिए हानिकारक होता है। इस तरह से मैं आपको जीव और समष्टियाँ का प्रथम भाग यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ और मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI अब आपसे विदा ले रहा हूँ। यदि आपको ये लेक्चर सीरीज़ पसंद आ रहा है तो आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, अपने मित्रों में बांट दें। मेरी यही इच्छा है कि बिहार के सभी छात्रों को 80% से ऊपर नंबर आवे और पुनः मैं इसके दूसरे लेक्चर सीरीज़ लेकर के जल्दी हाजिर होऊँगा। जय बिहार, जय भारत।